देखिए क्विक एक्सेस टूल बार ये होता है कि मान लीजिए आपको कोई आ, कुछ भी कमांड पूरा जनरल पूरी वर्कशीट में देना है। कभी कभी कुछ कमांड हम पर्टिकुलर सेल या सेलेक्टेड सेल में देते हैं, लेकिन जब हम पूरी वर्कबुक में कॉमन कमांड देते हैं, मतलब जो पूरी वर्कबुक में एक साथ अप्लाई होता है, तो उसको हम क्विक एक्सेस टूल बार कहते हैं। जब आप एप्लीकेशन विंडो खोलते हैं तो इस जगह जो ये आप एरो देख रहे हैं, इसको क्विक एक्सेस टूल बार कहते हैं। ये आपका प्रोवाइड कराता है, कॉमन एक्सेस कमांड होता है। इसमें आपका काफ़ी सारे आ, मतलब कि कमांड्स आ जाते हैं कि आप कौन-कौन से कमांड्स इसमें ऐड करना चाहेंगे। और जब आप नोट पूरा लिख रहे होते हैं, जैसे इसमें सेव का भी बटन होता है, ये सेव आपका क्विक एक्सेस से भी आता है, आप यहाँ से क्लिक करके भी सेव कर सकते हैं। लेकिन आप चाहते हैं कि तुरंत यहाँ से क्विक एक्सेस हो जाए, तो इस यहाँ से हम जब हम इसको क्लिक करते हैं तो पूरा एक चार्ट खुल के आता है, जिससे कमांड्स को हम सेलेक्ट करते जाते हैं और वो इस जगह पे ऐड होते जाते हैं। जब वो ऐड होते जाते हैं तो हम जैसे हमें सेव करना है, ये काम किया तो यहाँ से क्लिक कर दिया तो वो सेव हो गया। फिर अगर हमने कोई दूसरा कमांड यूज़ किया है, जैसे कि पूरा सम करने का, शॉर्ट करना है पूरे सेल को कि असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर, तो यहाँ से सेलेक्ट किया तो वो असेंडिंग डिसेंडिंग भी ऐड हो जाएगा, तो उसको क्लिक करेंगे तो वो असेंडिंग और डिसेंडिंग हो जाएगा। तो इसी को कहते हैं हम quick access tool bar. Mini tool bar, mini tool bar वही होता है कि जब हम किसी सेल को सेलेक्ट करते हैं और माउस से राइट क्लिक करते हैं, तो जो आ, किसी सेल को सेलेक्ट करने के बाद माउस से राइट क्लिक करते हैं जो ऑप्शंस आते हैं उन्हें मिनी टूल बार कहते हैं। बटन्स क्या होता है, जब हम राइट क्लिक करते हैं रिबन पे, ये पोर्शन हमारा पूरा रिबन था, इसी पोर्शन में हमने कहीं पर राइट क्लिक किया तो मेरे पास ऑप्शन आता है कस्टमाइज द रिबन. जब कस्टमाइज द रिबन ऑप्शन आता है तो एक पूरा विंडो ओपन होती है जिसमें डेवलपर आता है लिख करके। उस डेवलपर में जब हम क्लिक करते हैं तो एक्टिव एक्स कंट्रोल ओपन हो जाता है। इस जगह बटन आती है एक्टिव एक्स कंट्रोल की, उसके थ्रू हम बटन को, जैसे देखिए आपने बटन्स है, बटन में राइट क्लिक किया, रिबन पे कस्टमाइज द रिबन आया, डेवलपर पर गए, फिर इंसर्ट एक्टिव एक्स कंट्रोल ऐसा बटन वहाँ पे आके बन जाता है रिबन पे ही, ऊपर रिबन पे ही ऐसा बटन आके बन जाता है। जब हम ये इस बटन को क्लिक करते हैं तो वो बटन हमारी वर्कशीट पे यहाँ कहीं पे भी फॉर्म हो जाती है। अब उस बटन पर जब हम राइट क्लिक करते हैं तो कोड दिखने लगता है। जैसे ही वो हमारा कोड यहाँ पे लिखा होता है उसी के आगे हम वैल्यू जो देना चाहते हैं उस बटन की वो लिख जाती है। जब हम उसे क्लिक करते हैं तो वो वैल्यू क्लिक होके लिख जाती है। फिर हमारा वर्कशीट जो आपको पता ही है रोज एंड कॉलम से बनी होती है। डेटा मैनिपुलेशन करते हैं। डेटा मैनिपुलेशन हम आ, कोई भी फार्मूला लगा के या कॉन्कैटिनेशन फंक्शन, कॉन्कैटी दो सेल्स को कॉन्कैट करके टेक्स्ट को कॉन्कैटिनेशन के थ्रू हम जोड़ सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं डुप्लीकेट्स को, राइट पूरे रो को सेलेक्ट, कॉलम को सेलेक्ट करके राइट क्लिक किया, उसमें ऑप्शन आता है रिमूव डुप्लीकेट्स। तो ये सब हम क्या कर रहे हैं, डेटा को मैनिपुलेट कर रहे हैं। ये जब आप यूज़ करेंगे प्रैक्टिकली तो आपको समझ में आएगा। फॉर्मेटिंग क्या होता है, सेल को सेलेक्ट करते हैं, फिर उसमें जो भी आप फॉर्मेट करना चाहें वो कर सकते हैं। Functions that helps us managing the data, ये डेटा को मैनेज करने का काम आता है। जैसे सम फंक्शन, ये सारे फंक्शंस अभी हम आगे पढ़ेंगे। सम फंक्शन है, टेक्स्ट फंक्शन है, ऑन।
टेक्स्ट फंक्शन क्या करता है, केवल न्यूमेरिक वैल्यू को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देता है। वी लुकअप फंक्शन होता है। अब देखिए कुछ फार्मूलाज भी होते हैं। वी लुकअप फंक्शन क्या होता है, देखिए वी लुकअप फंक्शन हम ऐसे देते हैं, सेल हमारा होता है उसमें हमें is equals to लगाते हैं, V lookup function lookup value देते हैं। लुकअप वैल्यू क्या करती है, हमें डिफाइन करती है what are you looking for, कि हम किस वैल्यू को हम देख रहे हैं, कि कहाँ पर हमको ये काम करना है। टेबल और array, where are you looking for, किस टेबल पर आप लुकिंग कर रहे हैं। हर टेबल का एक नाम आपने दिया, जैसे book one, book two. Column index number, what do you want to return, मतलब क्या आप रिटर्न करना चाहते हैं और उसकी वैल्यू क्या देंगे, precise and approximate range lookup value. तो इस फंक्शंस के थ्रू हम वैल्यू को चेंज करते हैं, कहाँ पर कैसे और क्या चेंज करना है। Then isna and more, isna हमारा क्या होता है, returns the when a cell contains, अगर कोई कंटेन नॉट अवेलेबल एरर है, hash tag not available error है, तो ये ट्रू रिटर्न करेगा अगर हमने ये फंक्शन लगाया हुआ है। और अगर उसमें कोई वैल्यू होगी एरर वाली तो वो फॉल्स रिटर्न करेगा। अब देखिए ms excel के कुछ फंक्शन है। एडिशंस हम कैसे करते हैं, इज इक्वल टू सेल में ही इज इक्वल टू लिखते हैं, सेल नंबर लिखते, cell one, cell two, cell three और प्लस जिस सेल के साथ हमें जोड़ना होता है वो नंबर हम लिख देते हैं। अब जैसे कि इसमें हम लोग ने is equal to C one plus C two, या अगर हमें किसी सेल में कोई नंबर ही ऐड करना है तो हम ऐसे ऐड कर देते हैं। फिर हमारा सिग्मा कंडीशन एडिशन आता है। सिग्मा एडिशन तब आता है जैसे आपने कोई सेल में वैल्यूज़ पूरी लिखी हुई है, होम पे हैं आप, रिबन, अभी आपने पहले पढ़ा कि रिबन क्या होता है, ये आपका पूरा रिबन है, रिबन पोर्शन है। रिबन में आप होम पे गए तो यहीं पर आपकी सिग्मा वैल्यू आती है। जब आप डेट, डेटा पे आप काम कर रहे होते हैं तो उसमें सिग्मा, जैसे आप सेल को सेलेक्ट करते हैं तो उधर एक सिग्मा वैल्यू, ऊपर सिग्मा ऑप्शन आता है, उसको आप सेलेक्ट करते हैं तो सिग्मा एडिशन, उसमें सिग्मा जब आप इसमें सेलेक्ट करते हैं उसमें बहुत सारे फंक्शंस होते हैं, जैसे सम है, हाइपर लिंक है, एवरेज है, एवरेज है और बहुत सारे इसमें फंक्शंस मिलते हैं। तो आप उसमें सिग्मा फीचर्स से जा करके आप सम सेलेक्ट करते हैं तो ये सम हो जाते हैं सेल्स को, या आप यहाँ पे सेल सम करके सेल नंबर भी दे सकते हैं कि इस, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक हमको सम करना है, ठीक है। स्पेलिंग चेक्स में आपका आता है स्पेल चेक्स। अगर आपको किसी पूरे वर्कशीट का या किसी भी सेल का सेलेक्ट है तो स्पेलिंग चेक करनी है तो रिव्यू रिबन में रिव्यू बटन में जाते हैं, वहाँ पे स्पेलिंग चेकिंग का एक फीचर आता है, वहाँ पे जाके शो ऑल कमेंट्स करके हम चेक कर सकते हैं। सब्सट्रैक्शन भी हमारा ऐसे भी होता है डायरेक्टली, और हम सम फंक्शन के थ्रू भी सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं। सॉरी, यहाँ पर आपका ये कॉमा ही था। और जैसे मान लीजिए हमको सम करना, सब्सट्रैक्शन करना है तो सम फंक्शन लगाते हैं और किस जिसको सब्ट्रैक्ट करना है उसके आगे हम माइनस लगा देते हैं तो हमारा सब्सट्रैक्शन हो जाता है। कैलकु-, कैलकुलेट एवरेज करना है, एवरेज के लिए हम ये लगाते हैं और सी फोर, और जहाँ से ये स्टार्टिंग सेल है और जहाँ एंडिंग सेल तक लिखते हैं तो ये पूरा एवरेज बन जाता है। या हम सिग्मा फीचर्स के थ्रू, जैसे मैंने बताया था ये सिग्मा फीचर्स है, इस, उसी में आप जब अपनी वर्कबुक खोलेंगे तो उसमें ये ऊपर होम पे आता है, तो इसमें आप सेलेक्ट करके आप सिग्मा एवरेज भी ऑटोमेटिकली सेलेक्ट करके पूरी सेल को आप सिग्मा ऑटो सम कर सकते, ऑटो एवरेज, एवरेज उसमें सेलेक्ट करके आप वो एवरेज निकाल सकते हैं।